स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद कि आप सब अच्छे ही होंगे। स्टूडेंट्स, हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि जीरो नंबर पर सभी छात्राओं का प्रवेश होगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, आप लोग सही सुन रहे हैं। हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि ज़ीरो नंबर भी है अगर किसी भी लड़की के, यानी कि किसी गर्ल्स के, किसी भी छात्रा के, तो वो अपना एडमिशन ले सकते हैं। इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं और ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है उन छात्राओं के लिए जिन्होंने अभी तक अपना एडमिशन नहीं लिया। ये बहुत बड़ा मौका है उनके लिए एडमिशन लेने का और जुड़ने का इलाहाबाद विश्वविद्यालय से, यानी University of allahabad। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग उनके बारे में बात करेंगे, उनको कहाँ कैसे एडमिशन लेना है और इनमें BA, BSc, BCom and PG courses के भी कुछ सब्जेक्ट को जोड़ा गया है। तो स्टूडेंट्स, ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी हो जाती है आप सभी के लोगों के लिए। इससे पहले नोटिस पर जाने से पहले अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से रिलेटेड न्यूज़ें, उनसे अफिलिएटेड कॉलेजेस की जो कट ऑफें हैं या न्यूज़ें हैं आप तक पहुंचाई जा सकें और सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप लोग चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और आप लोगों का सहारा चाहिए, सपोर्ट चाहिए इस चैनल को आगे बढ़ाने के लिए। इसी प्रकार की जो अच्छी न्यूज़ें हैं और सबसे पहले न्यूज़ें आप तक पहुंचाई जा सके, इसलिए आप लोग सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम लोग बात कर लेते हैं जो नोटिस है आप लोग देख सकते हैं आरटी गर्ल्स में, यानी कि आरटी गर्ल्स कॉलेज में, यानी राजर्षि टंडन आरटी कॉलेज, यानी जो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड है, Rajarshi Tandon girls PG college जो है में यूजी पीजी में सीधा प्रवेश। आप लोग यहाँ देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर यूजी यानी कि under graduate and post graduate में सीधा प्रवेश देने के लिए नोटिस जारी किया गया है। जहाँ स्टूडेंट्स, ये आरटी गर्ल्स कॉलेज की तरफ से नोटिस जारी किया गया है, यानी राजर्षि टंडन कॉलेज की तरफ से नोटिस जारी किया है। चलिए स्टूडेंट्स देख लेते हैं इसमें नोटिस में क्या-क्या है। आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट्स की जो नोटिस है इसमें क्या-क्या दिया गया है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के संगठक Rajarshi Tandon girls PG college में छात्र में छात्राओं को, यहाँ पर ये ओनली फॉर किसके लिए है, छात्राओं के लिए, यहाँ छात्र अलाउ नहीं है, तो प्लीज़ छात्रों के लिए ये नहीं है, ये केवल छात्राओं के लिए है। तो छात्राओं को स्नातक और परास्नातक में सीधा प्रवेश दिया जा रहा है। यहाँ पर कट ऑफ अंक की कोई बाध्यता नहीं है। आपके कट ऑफ अंक क्या हैं, कितने हैं, जीरो नंबर क्यों ना हो, बस एक चीज़ यहाँ पर ज़रूरी है, वो अभी मैं बताऊंगा लास्ट में, वो क्या है कि यहाँ पर कोई कट ऑफ नहीं, आपके कितने मार्क्स हैं, हंड्रेड हैं, पचास हैं, ट्वेंटी हैं, ट्वेंटी फाइव हैं, ये ज़रूरी नहीं है। बस यहाँ पर आपको यहाँ कोई बाध्यता नहीं, क्यों ना ज़ीरो ही हो, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें कोई बाध्यता नहीं है कट ऑफ के बारे में। वहीं स्टूडेंट्स हम लोग बात करते हैं बाध्यता नहीं है। उसके बाद जो वहाँ की प्राचार्या हैं, जो प्रिंसिपल हैं, प्रोफेसर रंजना त्रिपाठी ने बताया कि वह सभी छात्राएं प्रवेश के लिए आहार्य हैं जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा में शामिल हुई हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर एक इनके लिए बाध्यता है, ये क्राइटेरिया है कि वे गर्ल्स जो हैं कि allahabad University का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया हो, आई I mean mean कि एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया हो, वही गर्ल्स यहाँ पर एडमिशन ले सकती हैं। और ये बहुत ही बड़ा उनके लिए एक चांस है कि अपना जिन भी स्टूडेंट्स का यहाँ पर नहीं हुआ एडमिशन, वो अपना आरटी गर्ल्स PG कॉलेज में अपना एडमिशन करवा सकते हैं। आगे पढ़ लेते हैं स्टूडेंट्स कि प्रोफेसर त्रिपाठी के मुताबिक स्नातक पाठ्यक्रम के तहत बीए में कुल 450, अब स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं 450 सीटें हैं बीए में, और BCom यानी कि सेल्फ फाइनेंस में 150 सीटों पर प्रवेश दिया जाना है। तो स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि बीए में 450 सीट सभी यहाँ पर खाली हैं और इनमें प्रवेश दिया जाएगा, वो भी सीधा प्रवेश। ऐसी गर्ल्स जिनका बहुत ही कम मार्क्स है उनके लिए बहुत बड़ा मौका है अपना जो अप्रूवमेंट है उसे करने के लिए, अपना एडमिशन लेने के लिए और अपना जो आगे का करियर है उस पर कुछ अच्छा करने के लिए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लोग जो है कि अपना एडमिशन ले सकते हैं। वही BCom की अगर हम लोग बात करें तो 150 सीटों पर प्रवेश दिया जाना है। इसके अलावा परास्नातक पाठ्यक्रम के तहत एमए परास्नातक के तहत यानी PG के तहत एमए हिंदी और एमए राजनीतिक विज्ञान यानी इसमें हिंदी और पॉलिटिकल साइंस में 63 टू 63 यानी कि तिरसठ सीटें, तिरसठ सीटें हिंदी में और यहीं पर हम लोग बात करें तो तिरसठ सीटें ही जो हैं वो पॉलिटिकल साइंस में हैं, ये पॉलिटिकल साइंस में हैं। तो ये सीटें एमए यानी PG के लिए हैं। इसके अलावा नॉन सब्जेक्ट में, नॉन सब्जेक्ट के लिए भी है यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं जो नॉन सब्जेक्ट के तहत एमए हिंदी और एमए राजनीतिक विज्ञान में भी सीमित सीटों पर सीधा प्रवेश दिया जा रहा है। तो स्टूडेंट्स आप लोग जो लोग अभी तक एडमिशन नहीं करवाए हैं, जो भी छात्राएं हैं अभी तक एडमिशन नहीं करवाई हैं, वो अपना एडमिशन राजर्षि यानी कि आरटी गर्ल्स PG कॉलेज में जा कर के अपना एडमिशन करवा सकते हैं। ये उनके लिए बहुत ही बड़ा मौका है एडमिशन लेने के लिए। जी हाँ स्टूडेंट्स, और इसके बाद हम लोग देख लेते हैं थोड़ा से कि जो प्रवेश दिया जा रहा है। इसके अलावा एम एस खन्ना यानी कि M S Khanna girls PG college की प्राचार्य प्रोफेसर ललिमा सिंह ने बताया कि एमएससी बॉटनी, केमिस्ट्री और जूलॉजी में एमएससी एससी एसटी वर्ग की सभी छात्राओं को प्रवेश के लिए बुलाया गया है। जहाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक और चीज़ें हैं कि जो दूसरा कॉलेज है allahabad University से affiliated S S Khanna girls PG college, तो उसमें जो पीजी के लिए सिर्फ कट ऑफ निकाली गई है या कट ऑफ नहीं है, यहाँ पर सिर्फ उनके लिए है। ये पीजी में एमएससी बॉटनी, जूलॉजी और केमिस्ट्री, ये तीन सब्जेक्ट के लिए है। ये जो जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री तीन सब्जेक्ट के लिए सिर्फ एससी और एसटी कास्ट की छात्राओं को यहाँ पर एडमिशन दिया जाएगा सीधे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये एससी एवं एसटी के लिए। लेकिन आरटी टंडन गर्ल्स कॉलेज में कोई भी कास्ट इसमें कैटेगरी नहीं देखा गया है कि कौन सी कैटेगरी है, सभी गर्ल्स वहाँ पर अपना एडमिशन ले सकती हैं जाके। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा मौका है, तो आप लोग जाइए और अपना एडमिशन करवाइए, अपने ज़रूरत कागजात के साथ में जाइए ताकि आपका एडमिशन सफल हो सके। सो thank you students, आप लोग वीडियो को लाइक करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें सभी दोस्तों के पास, ताकि सबके पास यह न्यूज़ पहुंच सके। सो प्लीज़ गाइस, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you.